नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे channel mother daughter cooking show में। आज मैं बनाने वाली हूँ गर्मियों में पी जाने वाली ड्रिंक। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
ये बनाया है हमने कैरी का ठंडा ठंडा पना। यहाँ हमने कुछ सामग्री ले ली है। तो ये पुदीना ले लिया है जो बिल्कुल फ्रेश है, और यहाँ 500 ग्राम कैरी ले ली है, जीरा, सौंफ और काला नमक ले लिया है और चीनी ले ली है।
सबसे पहले हम कैरी को धोकर अच्छे से छील लेंगे और फिर इसकी गुठलियाँ अलग कर लेंगे और इसके छोटे छोटे हम पीस काट लेंगे। अब इसके बाद में हम एक तवा ले लेंगे। अब तवे के ऊपर हम ये जीरा भूनने के लिए रख देंगे। जीरे से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और ये डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। इसी तरह हम सौंफ भी भून लेंगे क्योंकि ये ठंडी होती है, गर्मी में हमें बहुत फ़ायदा करती है। अब इसे हम अलग कर देंगे और एक कढ़ाई में पानी लेकर हम कैरी उबालने के लिए रख देंगे। अब ये कैरी उबलने के लिए रख दी है। इसे उबलने में दस मिनट लगेंगे। इसे हम मीडियम आंच पे पका रहे हैं। बीच बीच में इसे चेक कर लेंगे। अब ये कैरी उबल चुकी है, इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसका पानी अलग कर देंगे और ये पानी भी वेस्ट नहीं करेंगे हम। इसे तांबे, पीतल और लोहे के बर्तन साफ़ करने के काम में ले सकते हैं। इससे आपके पुराने बर्तन बहुत ही साफ़ हो जाएंगे। अब ये कैरी अलग कर ली है। अब ये कैरी ठंडी होगी जितने हम हमारे मसाले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने पुदीना एक जार में ले लिया है। यहाँ मैंने एक चम्मच भुना हुआ जीरा, एक चम्मच सौंफ इसमें ऐड कर दी है, काला नमक ऐड कर दिया है, थोड़ा सा हमने सेंधा नमक ऐड कर दिया है। अब इन सभी को हम ग्राइंड कर लेंगे। ये ग्राइंड हो चुके हैं। अब एक छन्नी की मदद से इसे हम छान लेंगे। आप चाहें तो इसे बिना छने भी बना सकते हैं, पर छानने से छानने से इसके रेशे मुंह में नहीं आएंगे और ये बहुत ही अच्छा लगेगा। अब ये छन चुका है। अब ये कैरी भी ठंडी हो चुकी है, तो इसे भी एक जार में डालकर हम ग्राइंड कर लेंगे। ये ग्राइंड करके हमने इसमें कढ़ाई में ऐड कर दिया है इसे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें पानी अगर कम लगता है तो इसमें पानी और डाल देंगे। अभी हमने चीनी भी इसमें ऐड कर दी है। अब इसको पकने देंगे। अगर आप इसको स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसको थोड़ा ज़्यादा पकाएं और इसको हल्का सा थिक होने दें। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर रहे हैं क्योंकि हमें इसे तुरंत यूज़ करना है। तो अब इसे हम ठंडा होने देंगे। इसको पीने से लू भी नहीं लगेगी और ये बॉडी में ठंडक भी बनाए रखेगा, साथ ही साथ आपका ये डाइजेशन भी अच्छा रखेगा। तो ये कैरी का पना रेडी है। अब इसे ठंडा होने देंगे और ठंडी ठंडी आइस के संग हम इसे सर्व कर लेंगे। बाहर की कोल्ड ड्रिंक पीने से अच्छा है आप ये घर का पना बना के मेहमानों को भी पिलाएं और फैमिली को भी पिलाएं। इस गर्मी में हेल्दी ड्रिंक ज़रूर बनाएं, खुद भी पिएं और सभी को पिलाएं। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।